दोस्तों Excel की इस amazing and powerful वीडियो में आप सब का स्वागत है जहां पर आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे invoice create करना अब देखो एक बात आपको भी बताए कि as a Excel user अगर आप कहीं sales department में work करते हो तो वहाँ पर invoice create करना और invoice related जितने भी terms होते हैं उनके बारे में पता होना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है तो अगर हम बात करें आज किस वीडियो की तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप invoice create कैसे करेंगे साथ ही उस invoice को हम और अच्छे से use कर पाए इसके लिए हम उस invoice को automatic invoice में convert करेंगे इसके साथ ही जिदने लोगों के लिए हम invoice create करेंगे उन सब का data भी हम store करना सेखेंगे मतलब है जो वीडियो है वो होने वाला है automatic invoice with database तो एक बात तो के लिए रहे कि वीडियो आपके लिए full of information होने वाला है आपसे बसकते से request है कि अगर यह वीडियो आपको useful और informative लगे तो प्लीज वीडियो को like करें नहीं तो वीडियो को just like करें तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को तो normally हम लोग आजाते हैं अपनी computer screen पर और यहां पर हम लोग प्रेस करते हैं Ctrl N Ctrl N करने पर हमें एक new document मिल जाएगा और इस section पर हम लोग एक invoice create करेंगे अब जो भी हम लोग invoice create करते हैं उसका जो size होता है वो हम लोग हमेशा A4 पेसे print करेंगे तो A4 पेसे print करने के लिए पहले हम लोग को यह देखना पड़ेगा कि इसका section है वो हमारा कहां तक create हो रहा है तो इसके लिए पहले हम लोग यहां पर अपने section fill up कर लेते हैं जो हम लोग को invoice के लिए तो जैसे कि आया पर मैं लेते हो serial number यहां पर बहुप लिखंगा उसके बाद मुझे यहां पर के description तो मैंने यहां पर लिख दिया description जहां पर मैं अपने details के बारे में लिखंगा details की बाद उसकी price के आप ह müssen कितनी quantities हमें चाहिए और फिर हम यहां पर लिखेंगे टोटल अब इतना करने के बाद हम यहां पर देखेंगे कि हमें कहां तक इनका size adjust करना है क्योंकि हो सकता है कि मुझे जो description हो थोड़ा से ज्यादा बड़ा चीए क्योंकि उसमें जो size होगा वो ज्याद हो सकता है उसके प्राइज है quantity है या फिर टोटल अमाउंट है थोड़ा बहुत हम लोग इनको size बड़ा कर देते हैं इतना करने के बाद आप यहां पर देखेंगे आपका option में लेंगे यहां पर यह जो line होती है यह हमें बताती है कि हमारा जो page है वो यहीं तक बन रहा है पिर यहां से हमारा second page बन रहा है तो इतना करने के बाद अब हम लोग ने सासे पहरे यह चीज इसलिए create की कि हम लोगों बात में कोई एककत नहीं हो कि हम लोग यहां पर आपने changes ना कर प अब इस section पर मैं लिख लेता हूँ कि मैं कौन सी company या फिर किसके लिए मैं यह invoice create कर रहा हूँ तो जिसमें यहां पर लिखता हूँ मैंने लिखा पृत्वी fashion point इतना लिखने के बाद हम नीचे आते हैं नीचे यहां पर लिख लेते हैं address तो जिसमें यहां पर लिखा main market barola sector 49 नीर-axis bank ATM नीचे आते हैं यहां लिखते हैं हम लोग Noida अब इन तीनों को हम लोग select करेंगे और इन्हें कर देंगे हम लोग center में align home में आते हैं और यहां से इसमें कोई color customize करना होता है तो यहां से आप वो color भी इसमें apply कर सकता है अब यहां पर हमें कौन सा color देना है तो यहां पर मैं देना चाहूंगा yellow color यहां पर मैं वह select कर लेता हूँ और इस जगे पर मैं देना चाहूंगा white color तो हम लोग यहां जाते हैं और यहां से इसे कर देत तो यहां पर हम लोग size increase करते हैं text का और इसका size और increase कर लेते हैं तो कुछ इस तरह से section हमारा create हो जाएगा अब यह section create होने के बाद मुझे यहां पर लिखना है invoice तो इसे भी select करते है alt h m c अगर आप प्रेस करते हैं तो यहां पर आपका data होगा वह automatically merge and center हो जाएगा अब मैं यहां पर लिखता हूँ invoice जो कि हम लोग properly यहां पर लेक पाएंगे bold करना तो control plus B कर देंगे और अगर हम लोग वह size बढ़ा करना है तो हम लोग यहां से size भी बढ़ा कर देते हैं कोई color apply करना हो इसमें तो आप format करने के लिए सरसे इसमे color apply कर सकते हैं मैं इस जगे पर इभी इसको bold कर देता हूँ और इसका size बढ़ा कर लेता हूँ protein रख लेते हैं और color हम लोग save इसमें apply कर देते हैं तो इतना section create होने के बाद अब हम लोग यहां पर create करेंगे details जहां पर हम सबसे पहले इसमें लिखेंगे invoice number तो यहां पर लिखते है invoice number यहां पर हम लिख लिए date थोड़ा से gap देखें यहां पर लिखते है name यहां लिखते है address यहां लिखते है contact अब यहां इतना करने के बाद हम इन पूरे cells को select करते हैं Home में जाते हैं और इने हम कर लेते हैं यहांसे merge across यह भी merge हो जाएगे हमारी इस थरह से अब एक काम करते हैं इस पूरे डेटा को select करते हैं और यहां पर एक side कर लेते हैं size कि हम लोगों कि size में इसमें text लिखना है पी करता हूं तो अब देखेंगे अभी तक हमारा आधर section है न इन्पोईस का वो create हो चुका है अब हम लोगों को create करना है यहाँ पे कि हम लोग यहाँ पे total amount निकालेंगे SGST निकालेंगे, IGST निकालेंगे तो वो किस तरह से create होने वाला है तो उसके लिए हम लोग पहले इसमें borders apply कर देते हैं borders apply करने के लिए हम स्वाइब करते हैं और यह हमारा जो page है वो को लगभग यहाँ तक बन रहा है और मैं चाहूंगा कि इस section तक हम लोग अपनी details लिख पाए और उसके बाद हम लोग यहाँ पे नीचे को GST की details लिखें और यहाँ पे हम लोग signatory वगरा सारी चीज़ फिलप कर पाए इतना select करने का तो आपको home में जाना है यहाँ आप keyboard से ctrl 1 प्रेस करिए आपके इसमें एक option मिलेगा Borders का Borders मानेगा तो वो किस तरह के style के Borders चीए तो मैं यहाँ पर border style select करता हूँ यह वाली और यह जो Borders है वो मुझे सिर्फ यह vertical portion में ही चाहिए horizontal portion में नहीं चाहिए तो यहाँ समें इसके horizontal portion को हटा देंगे आपे जो कि हमारे जाने के बाद Borders में से आप सिर्फ outside Borders पर क्लिक करिए जहां पर Borders इसके outside भी apply हो जाएंगे सेम लोग इसको भी select कर लेते हैं क्योंकि हम Borders यहां पर भी चाहिए हम यहां पर जाएंगे और यहां पर हम कर देंगे वह किस तरह से यहां पर maintain होगा total amount करेंगे यहां पर यहां पर आते हैं GST apply करने के लिए जहां पर मैंने लिखा CGST यहां में लिखा SGST एंटर करते हैं और यहां पर हम लोग लिखते हैं grand total अब यहां पर हमारे तो GST है वह मैं यहां पर लिखने हो कितना percentage हो डिटक्ट हो रहा है तो मैंने यहां पर लिखा 9% सेम यहां पर लगाते हैं 9% अब यहां पर भी हम लोग Borders apply करते हैं पूरे data को कर देते और करते हैं alt-hmc चांबब करना लगवग तोसी को छाइघ है कि यहां पर हमलों सब्सक्राइब करते हैं कि इसों करना करें कारदा हैं और यहां पर आके आपको currency format इसमें apply कर देना है अगर आपको format करना हो तो simple आप यहां जाए और home में जाके आपको जो भी color इसमें suitable लगे आपको इसमें apply कर दीजिए जैसे कि मुझे इसमें color करना है यह वाला और grand total में भी हम लोग same apply कर लेते हैं cgst और sgst में color change कर लेते हैं यहां पर हम home पर गए जहां पर मैं इसका color तो यह रख लेते हूं तो यह कुछ इस तरह से यहां पर apply हो जाएगा तो इतना हम लोग नहीं पर create कर लिया है Ctrl P करते हैं, अब हमारा डेटा कुछ इस तरह से दिख रहा है, जहां पर ये कुछ हमारा जो इन्वाइस है, वो यहां तक ready है, जहां पर ये section हमारा बना हुआ है, अगर हम लोग पूरा इसका एक section एक अलग तरिके से यहां पर denote करना होता है, तो हम इस पर border apply कर देते हैं, अब border apply करते हैं, तो data को zoom out करते हैं, जहां तक भी आपको border चाहिए, आप इसे select करिए, मुझे border से इसमें देने हैं यहां तक, यहां तक border देने के लिए हम लोग यहां पर जाएंगे home में, और इस section पर जाके हम करेंगे यहां ठिक outside border पर click, जिससे इस data के सिरफ outside में borders apply हो अब आपको यह कुछ इस तरह से दिखेगा, जो कि एक अलग तरेके से आपको यहां पर view display करता है, और थोड़ा से यह perfect way में आपको invoice यहां पर create करके दे देता है, थोड़ा सा इसमें और editing हम लोग को apply करनी है, जहां पर हम लोग यहां पर यहां करने वाले हैं, हम यहां पर आपको यहां प्रेस करना है, और यहां पर आपको लिखना है authorized signatory, बोल्ड कर देते हैं और तुछ इसका size जो है, वो increase कर देते हैं, यहां पर आप sign करने के लिए भी एक space add हो जाएगा, अब यह हमारा जो इसमें format है, वो तो हो चुका है ready, अब यहां पर हम लोग करने के validation add कर दीजिए, validation add करने का benefit यह होता है, कि आपको बार बार types नहीं करने होता है, आप data validation से select कर सकते हैं, जहां पर आप data section में जाएंगे, आपको यहां पर validation option में लेगा, आपको यहां click करना होता है, any values आप इसको list कर दीजिए, और list में आप source में जाके अपनी list लिख सकते है यहां पर आपको कोई list होते हैं, तो इस list का already यहां पर लिख के रखें साइड में, और उस list को इसमें आप add कर सकते हैं, तो अभी मैं इसमें list add नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ यहां पर links लेता हूं, तो जैसे कि मैंने यहां पर लिखा, pant, jeans, shirt, trouser, shoes, तो इस तरह मैंने हम लोग product लिखें, यहां पर उस product का serial number automatically add हो जाए, तो उसके लिए हम लोग क्या करने वाले हैं, उसके लिए हम लोग यहां पर formula add करेंगे, हम यहां पर लिखाएंगे, और यहां पर हम लोग एक logic test apply करने वाले है, logic test में हम लोग यह रखेंगे, कि अगर इस जगे पर कुछ कुछ भी ना लिखाओ, यानि कि equal एक बर आपको invert comma देना है, और second time आपको invert comma देना है, कॉमा करते है, अगर ऐसा हुआ, तो यहां पर क्या आना चाहिए, तो इस जगे पर अगर कुछ नहीं है, तो यहां पर कुछ भी नहीं आना चाहिए, तो दो बार आपको invert comma देना है, इ यहां पर यह first row को count कर रहा होगा भी, bracket close करते हैं दोनों का, और यहां पर enter press करते हैं, तो आप देखिंगे, यहां लिखा आगिया, और जैसे मैं यहां से product को delete करता हूँ, तो यहां से value change भी हो जाएगी, यानि कि delete हो जाएगी, तो आप इसको पूरा select कर लिजए यहां तक, जिसे कि यह automatic set हो जाएगा, अब इस automatic का benefit like मैं यहां पर click किया, यहां से shirt पर click करूँ, तो यहां shirt लिखा आगिया, अगर मैं यहां पर आगे jeans में click करूँ, तो jeans में click कर लेंगे, और इसमें इस तरह से jeans आ जाएगा, इसी तरह से आप इनके जो prices होते हैं, वो भी आप एक त इतना ले रहे हैं, तो quantity के लिए मैं यहां लिख रहा हूं कि मैं 4 quantity ले रहा हूं shirt की, और यहां पर मैं 7 pieces ले रहा हूं jeans के, इतना करने के बाद, अब हम लोगो यहां पर total निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम करेंगे equal, और हम लोग इसको multiply कर देंगे 4 के साथ, और यहां यहां पर enterprise करते हैं, जहां पर 2000 का आजाएगा answer, और आपको इसके drag कर देना है यहां तक, बड़ आप ऐसी नोटिस करिए, आपका यहां तक ठीक है, आपने सभी के लिए लगा दिया कि कभी भी आप यहां से कोई भी product उठाएंगे, यहां पर उसके quantity आजाएगी, और यहां आपको यहां पर एक formula लगाना है, वही, if का, if में आपका logic क्या होने बाला है, अब यह मैं इसको पुरा हटा देता हूं, logic हमारा यह होने बाला है कि अगर इस जगे पे कुछ ना लिखाओ, जैसे अभी मैंने पहले किया था, तो कुछ भी नहीं आना चाहिए, और अगर यह value, multiply करिए यह हो, इस value से, तो answer आजर अची, enter प्रेस करते हैं, और इसे हम लोग drag कर देते हैं, तो अब यहां पर कुछ भी नहीं आया, और अगर आप यहां पर कोई भी product अपना select करेंगे, जैसे मैं यहां select कर लेता हूं, paint, और मैं यहां पर एक rate set कर देता हूं, 800, two pieces, और enter press करते हैं, तो आप देखेंगे, यहां पर automatic एक answer लिखा, तो इस तरह से भी आप अपने data को बना सकते हैं, इतना हमने कर लिया, इतना करने के बाद, यहां पर total हम कैसे निकालेंगे, तो total के लिए हम यहां पर कर देंगे, auto sum, alt equal to करना है, यह automatic आपके range को select कर लेगा, और जै करते हैं, और इसको multiply कर देते हैं, 9% के साथ, और यहां पर हम enter करते हैं, अब यहां पर इन तीनों को मुझे sort जोड़ना है, तो alt equal to करते हैं, यहां पर इसको यहां तक select किया है, हम इसके range को उपर तक select करेंगे, और यहां पर enter कर देंगे, तो without GST आपके total amount होने वाला है, व home पर आते हैं, और यहां आने के बाद हम यहां से bottom water add कर लेता है, जैसे कि यहां पर यह water add कर लेता है, तो यह कुछ इस तरह से बना हुआ है, अगर आपको इनका size तो चोटा लग रहा है, तो आप इस पूरे section को select कर यह, और tax size आप यहां पर भी adjust कर लिएजिए, तो home पर आ 24, तो date लिखते हैं, इसने अपने size को automatic और adjust कर लिया है, तो first time है आप वो थोड़ी चीज़े यह manage करनी पड़ेंगे, क्योंकि अभी तक हम लोग इनका size जो है, वो automatic adjust हो जा रहा है, तो एक बार size set हो जाएगा, तो उसके बाद आपको यह problem fix नहीं करनी पड़ेगी, अब यह 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, अब यह इस तरह सा आ चुका है, अब हम तीनों को select करते है, home में आके इस हम कर देते हैं, left align, और थोड़ा सा यह value इस तरह से distance में रहे, इस तरह से हम इसके indent को थोड़ा सा आगे बढ़ा जेंगे, यहाँ पर, same हम लोग इससे select करते है, इसे भी हम लोग इतना इनका size है, वही size आकर आपको इनका भी रखना है, तो वह size हम लोग यहाँ पर set कर लेते हैं, अब हमारे invoice पुरा completely ready रहेगा, तो हम इन सभी को select करते हैं, यहाँ चे लेके यहाँ तक पुरी range select कर लेते हैं, और इसके taxes size को थोड़ा बढ़ा कर देते हैं, तो यहाँ प worksheet में update होते रहे, तो उसके लिए हम second sheet पर जाते हैं, यहाँ पर एक नई sheet ले लेंगे, और इस new worksheet पर आपको कौन-कौन से details एड़ करनी है, उन details को हमारे लिख लेते हैं, जैसे हम लोगों का एक invoice number चीए होगा, और एक हमें चीज़ होगे date, दोनों को मैंने select किया, ctrl c करते ह और यहाँ आके, इन हम paste कर देते हैं, sheet 1 पर आते हैं, और यहाँ पर आके, इन 3 लोगो set करते हैं, copy करते हैं, और यहाँ आके, हम लोग यहाँ से paste करते हैं, लेकिन paste करने बाद देखें कुछ इस तरह से आएगा, तो आपको यहाँ पर करना होगा, paste special, तो ctrl alt v आपने transpose और इसे कर देना, okay, तो सारी values कुछ इस तरह साएंगी, फिर some sheet 1 पर आते हैं, और क्या-क्या चीज हम लोग वहाँ पर लिखनी है, तो यहाँ से हम लोग यह चीज़े add कर लेते हैं, यहाँ पर हम लोग total को copy कर लेते हैं, अब यह cell में merge कर रिखी हुए, इसले में single single copy कर र paste कर देंगे, तो थोड़ा बहुत इस तरह से आपको यह structure ready करना पड़ेगा, यहाँ से इनके आगे से हम column हटा जेते हैं, address से भी हटाते हैं, इन सभी को हम लोग select करते हैं, अब home पर आईए, और यहाँ से हम लोग इसे कर देंगे clear formats, जिससे के बिल्पल सिंपल हो जाएगा तो यहाँ से हम लोग इसको हटा जाते हैं, अब यहाँ पर एक column रहे गया है, तो इसे select करते हैं, control minus करेंगे, जिससे column delete हो जाएगा आपका, अब हम यह चाहेंगे कि जो भी data हम लोग वहाँ create कर रहे हैं, sheet 1 पे, वो data यहाँ automatically हमारे दोसी sheet पे पहुँच जाए, तो इसके लिए हम लोगों को एक macro इसमें record करना पड़ेगा, अब macro हमने पिछली वीडियो में भी discuss किया है, कई सारी ऐसे practicals हैं, जिनमें हम लोगों में macro का use किया है, जिनको आप playlist में जाके देख सकते हैं, पुरानी वीडियोस देख सकते हैं, बहुत interesting वीडियोस है, तो macro क्या है, macro एक तरीके से आपके commands को record करने का एक process रहता है, कि आप ये चाहते हैं कि आपको एक काम यहाँ पर कर रहे हैं, और वो काम एक तरीके से record हो जाए, कि second time जब भी आप वो काम apply करें, तो वो easily perform हो सके, आपको दोबारा से वो सारी महनत ना करनी पड़े, तो इस तरह से recording apply करने क के लिए macro का use की आजाता है, तो macro apply करने से पहले मैं इस section को select करता हूँ, और इसको table format में convert कर देते हैं, control plus T करेंगे, my table है, header पर click करेंगे, और इसे कर देंगे, okay, तो कुछ इस तरह से आपकी table यहाँ पर generate हो के आजाएगी, table format में आने के बाद हम यहाँ चाहेंगे, जो भी simply हमें क्या करना है, हमें पहले, macro record करने से पहले, equal करना है invoice number, enter कर देना है, equal करना है date को select करना है और enter कर देना है, फिर equal करना है, enter करना है, equal, enter, equal, enter, equal, total कर लेंगे, यहाँ पर enter करते है, फिर equal करते है, इससे select करते है, cgst और enter करते है, फिर equal करते है, sgst और equal करते है, यहाँ पर एंटर कर देता है तो यह सारी वैलियो यहां पर आ चुकी है अब हम ही चाहेंगे कि हम एक Macro record करेंगे तो Macro record करने के लिए आप View section में जाए यह विव में आपको Macro option दिखेगा और यहां से Macro को record कर सकता है साथ ही इसका एक और आप Macro record कर सकते हैं यहां पर रहता है record Macro option तो जहांसे भी आपको शूटेबल लगे आपको record Macro में click करिए यह पूस्ता है कि आपको Macro record करना है लेकिन उसका नाम क्या रखना है यहां पर जो भी नाम रखना चाहिए वह रख सकता है फिलाल में Ctrl Shift A से हो जाएगा जहांपर एक description डालना चाहिए तो description भी डाल सकते है तो मैं इसे okay कर देता हूँ तो यह कह रहा है कि जो A से है वो अल्रेडी इसमें बना हुआ है मैंने A से अल्रेडी किया हुआ है तो मैं एक ही जगे इसमें कर देता हूँ S पैसे हम okay कर देते हैं अब क्य देखें कि होगा कि एक data होगा फिर उसके बाद भी एक data होगा फिर उसके बाद भी इक data होगा यानि कि आपके data यहां पर एड होते जाएंगे और मैं चाहूँगा कि जो मेरी values है वो automatic नीची को बढ़ती रहे तो उसके लिए सबसे पहले हम लोगों क्या करना है हम लोगों data को select किया अब इन हर जगह पर लगा हूँ है formula तो आपको इसे करना है copy और हम चाहते हैं कि सारी चीजह जो columns में है वह ऐसे row level में आ जाए ऐसे उसके लिए हम लोग transpose करते हैं तो ctrl alt v करेंगे paste special के लिए और transpose करेंगे अभी इसको ok नहीं करना है उस हर जगह पर value लिए है बल है यहां पर उसका नाव आ चुका है और यहां पर grand total आ चुका है लेकिन थोड़ा सा इसमें format आपको बदलना पड़ेगा कि जैसे date section है तो यहां पर date माना चाहिए format तो आपको control 1 करना होगा और जहां से इसको आप date में कर दीजिए यहां पर date में ही आएगा और अगर आप इन values के लिए दिखाना चाहते हैं currency तो आप इन सभी चीज़े को select करेंगे control 1 करेंगे और उसके बाद आप यहां से currency कर दीजिए और इसे ok कर दीजिए इन सब पर currency format apply हो जाएगा इतना करने के बाद हम यह चाहेंगे कि हमारा data यहां तो add हो चुका है लेकिन यहां से जो हमा हादना हाइड करेंगे तो अभी आप देखेंगे कुछ इस तरह से आपका data section यहां पर created है हमें चाहेंगे कि last में हमारा जो click है वह यहां पर आ जाए तो macro record जब हो रहा होगा आप click यहां रख दीजिए और अपने macro का यहां से stop कर दीजिए यानि कि अब हमारे एक macro इसमें recorded है अब मैं कोई भी entries में बनाता हूँ जैसे कि invoice नमर में यहां फिल करता हूँ यहां हम लोग लिखते हैं invoice नमर 1504 डेट लिखते हैं यहां पर कोई मैंने लिखा है यहां 14 524 नेम लिख लेते हैं मैंने यहां लिखा मयंक चौहन एड्रस लि अब description में कौन कौन सी चीज़े उन्होंने purchase करी है jeans purchase किये जिसका rate 700 है उन्होंने यहां पर आंसर आजाएगा ट्राउजर लिए जिनका rate 400 और उन्हेंने लिए यह दोपीस में यहां रेट आ जाएगा से मैं यहां यहां लिखा है 600 उन्होंने यहां पर शट लिए 3 तो यहां अब अगर हम लोग sheet 2 में देखें अभी तक हमारा data इस तरह से हमें यहां जाना है और Ctrl Shift S किया यहां पर तो आप देखेंगे मेरे selection यहां पर आ चुका है और सारा data इसमें से remove हो चुका है sheet 2 पर जाते है तो आप देखेंगे यहां पर एक data add हो चुका है इसी तरह से अगर मै आपका कोई एक और entries में लिखता हो तो अभी हम एक और entries में लिखते है मैंने इसका invoice नमर लिखा 1506 डेट यहां पर लेते हैं मैं लिखा यहां पर 16 524 और यहां पर किसी का नाम लिख लेते हैं मैंने यहां पर लिखा श्वेता कुमारी address लिख लेते हैं यहां पर आके sector 48 noida contact details 12345678910 इससे एक random नमर लिखा और इन्होंने कौन कौन सी चीज़े लिए हैं इन्होंने लिए jeans जिनका price है 900 और इन्होंने लिए हैं वो दो इसी तरह से हम लोग यहां लिखते हैं इन्होंने शर्ट लिए हैं शर्ट इन्होंने सूज लिए है 900 के जिनके तीन पेर भी इन्होंने लिए हुए अब इतना करने के बाद जैसे आपको प्रेस करना है यहां पर Ctrl Shift S जैसे आप यह करेंगे Ctrl Shift S करते ही आपका data यहां पर add हो जाए तो यह थोड़ा amazing सा लगता है कि आपका data यहां पर create हो जाता है यहा यहां पर insert में जाएए आपको पहला option देखेगा इसमें button का इसपे क्लिक करिए अब यह plus का sign आ रहा है आपको button create कहाँ करना है तो जहां पर आपको button create करना हो उस location पर आप click करिए यानि कि इस तरह से जैसे इससी में ब्ला रहता हूं यहां इस जगए पर जैसे button create करेंगे य तो हम लोग यहां पर आ कि इसे okay कर देंगे, अगर आपको इसका नाम चेंज करना हो, तो आप यहां पर right click करिए, और यहां पर edit text में जाहिए, आपको क्या नाम इसका रखना है, मुझे इसका नाम रखना है, send to database, यह मैं इसमे लिख लिए, इसको select कर लेते हैं, but size बढ़ा कर नाम लिखते हैं आपे, मैंने लिखा राकेश, address लिखा इनका, sector 45, noidup, contact detail लिख लेते हैं, और यहां पर लिख लेते हैं कि कौन-कौन सा product यह उन्होंने लिया है, इतना करने के बाद, आपका अगर data create हो जाए, बस हमें send to database पर click करना है, आपको shortcut key भी apply नहीं करनी है, आपका data send भी हो चुका है, और आपका format कुछ इस तरह से देख रहा होगा, मैं sheet 2 बे जाता हूँ, और हमारा यहां पर जो data है, वो इस तरह से यहां पर ready हो जाएगा, तो simply आपको यहां पर control plus P करना होता है, और update करके इसे दे सकते हैं, जहां पर जो भी आपका invoice बना होगा होगा, या फिर आप उन्हें से PDF format में send करना चाहते है, तो आपको PDF में इसको save करना है, जहां पर आपको यहां पर save as करना है, और save as करने पर आपको यहां पर option मिल जाता है कि आप इसको PDF format में save करना चाहते है, तो जैसे आप इसको भी नाम रखेंगे, आपका PDF format में save हो जाएगा, तो यह format मुझे प्रित्वी की नाम से save करना है, और मैं यहां से जाता हूँ कि desktop पे save हो जाए, तो desktop location select कर लेते हैं, और इसे save कर लेते हैं, प्रित्वी की name से, तो य ID करने के लिए, आपने data को select करना है, और यहां आना है home पे, और simply यहां से text color white कर दीजिया, जाब यह देखिएगा नी, और इस तरह से hide रहेगा, यह error अगर आपको show कर रहा है, तो यहां पे आपका आपका इसे ignore कर दीजिये, यह कुछ इस तरह सा आपका format में ready होने बाला है I hope guys आपको वीडियो समझना है होगी, इसके अंदर बताएगे, steps आपको पसंदा होगे, हाला कि यह वीडियो भी थोड़ा line दी है, लेकिन इस process को अगर आप समझते हैं, तो आपको automatic bill generate कर सकते हैं, automatic invoice ready कर सकते हैं, और यह आपको बहुत ज़दा काम आने वाला है, अगर आपको billing का गाम करना पड़े, या पर invoice ready करने पड़े, तो वहाँ पर unique तरीके साफ इस काम कर सकते हैं, और आप database करके, अपने data को save कर सकते हैं, जहाँ पर आपको बार बार हर data को copy नहीं करना पड़ेगा, और सार अगर सार डेटा आपका एक अलग file मां automatically create हो जोगा, तो वी